Rajasthan विधानसभा के बजट सत्र में सत्ता और विपक्ष के बीच लगातार आरोप प्रत्यारोप देखे जा रहे हैं। वहीं इन सब के बीच विधायक अमीन कागजी का बयान चर्चा का विषय बन गया है। हाल ही में कुछ दिनों पहले विधानसभा में बजट पर बोलते हुए वित्त मंत्री दिया कुमारी को अमीन कागजी ने बेचारी कहकर सियासी संग्राम छेड़ दिया था। वहीं इस बयान की भाजपा ने कड़ी निंदा की और कांग्रेस की मानसिकता पर सवाल भी उठाए। इसके अलावा वित्त मंत्री दिया कुमारी ने भी अमीन कागजी के बयान की कड़ी निंदा की थी। अमीन कागजी गहलोत गुट के नेता माने जाते हैं, लेकिन इन दिनों अमीन कागजी सचिन पायलट के साथ मंच शेयर करते हुए नजर आ रहे हैं। दरअसल जयपुर स्थित बिरला सभागार में NSUI प्रदेश अध्यक्ष के शपथ ग्रहण कार्यक्रम में सचिन पायलट पहुंचे थे। वहीं उनके साथ अमीन कागजी भी मंच पर बैठे नजर आए। जैसे ही इस कार्यक्रम की तस्वीरें सोशल मीडिया पर वायरल हुई, राजनीतिक गलियारों के साथ साथ कांग्रेस नेताओं भी इसको लेकर चर्चा करने लगे हैं कि क्या अमीन कागजी ने अपना पाला बदल लिया है, क्योंकि पिछली कांग्रेस सरकार में मुख्यमंत्री की कुर्सी को लेकर अशोक गहलोत और सचिन पायलट के बीच जबरदस्त खींचतान दिखाई दी थी। उस वक्त सचिन पायलट अपने समर्थक विधायकों के साथ मानसेर चले गए थे, तो वहीं अमीन कागजी ने मुख्यमंत्री अशोक गहलोत का साथ दिया था। लेकिन अब कांग्रेस से सत्ता से बाहर है, जिसके बाद अमीन कागजी गहलोत गुट छोड़कर सचिन पायलट के साथ दिखाई दे रहे हैं। राजनीतिक जानकारों का कहना है कि फिलहाल जयपुर शहर की 8 विधानसभा सीटों में से 2 सीटों पर कांग्रेस जीती है। उनमें से एक सीट पर आदर्श नगर विधायक रफीक खान तो दूसरी सीट पर खुद अमीन कागजी जीते हैं। शहर के दोनों ही विधायक कांग्रेस के अलग अलग गुट में हैं, लेकिन पिछले कुछ समय से यहाँ की सियासत में कुछ अलग रंग दिखाई देने लगे हैं। कुछ नेता अशोक गहलोत को छोड़कर धीरे धीरे सचिन पायलट के नज़दीक दिखाई देने लगे हैं, जिसके बाद ये सवाल उठने लगे हैं कि क्या सचिन पायलट का रंग उनके पार्टी के नेताओं पर चढ़ने लगा है या अशोक गहलोत के हाथ से सत्ता बाहर जाने पर कांग्रेस के नेता उनसे दूरी बनाने लगे हैं।